नमस्कार स्वागत आपका न्यूस वर्ल इंडिया में बंगाल के सियासी समीकरण के साथ मैं हूँ पारुलत्यागी बंगाल का सियासी घमासान पूरे उफान पर है हो भी क्यों ना क्योंकि आने वाले चंद दिनों में जिन पांच राज्यों के विधान सबस चुनाफ होने वाले हैं उन में सबसे ज़्यादा चर्चा पश्यम बंगाल के चुनाफ की ही की जा रही है इस बार पश्यम बंगाल के चुनाफ पर खास नजर इस दिये भी है सवित कई केंद्रिय मंत्री लगातार बंगाल चुनाव प्रचार कर रहे हैं वहीं त्रिन्मूल कॉंग्रेस से मम्ता बेनर जी यहां तीसरी बार सरकार बनाने की उमीद से मैदान में उतरी है 34 साल तक सत्ता में रहा लेफ्ट मोर्चा भी कॉंग्रेस के साथ मिलकर चुनाव में उतर रहा है दरसल पश्य मंगा विधान सबा चुनाव के लिए मदान 27 मार्च चुनू होगा मदान 24 में 29 अपरेल तक चलेगा जिसके बाद 2 माई को नतीजे घुशित कर दिये जाएंगे इस बार चुनाव 24 में कराय जाने को लेकर राज्ये की मुख्यमंत्री मम्तब एनरजी ने सवाल उठाए है और आरोप लगाया है कि ऐसा कर चुनाव आयोग बीजिपी को फायदा पहुँचा रही है वहीं चुनाव आयोग का कहना है कि तोहारों की वज़ा से और कोविड-19 प्रोटोकॉल के मद्दे नसर बढ़ाए गए पोलिंग स्टेशनों के चलते चुनाव आठ चर्णों में कराय जाने का फैसला लिया गया है वाम दलो ने भी कहा है कि चुनाव आयोग ने इन तरकों में कोई दम नहीं है हाला कि बीजिपी ने चुनाव आयोग की घोशना का स्वागत किया है और दावा किया है कि इस तरह से बंगाल में विधानसवा चुनाव निश्पक्ष तरीके से कराई जा सकेंगे चलिए अब आपको ग्राफिक्स के जरीए समझाते हैं बंगाल का पूरा सियासी समिकरण दरसल पशिम बंगाल विधानसवा की 294 सीटो परचुनाव है जिनमें जीत तै करने वाला जादू आकड़ा 148 है पशिम बंगाल में 7 करोड 32,94,980 रजिस्टर्ड वोटर है मदान के पहले चरण में 30 विधानसवा शेत्रों के लिए 27 मार्ज को वोट डाले जाएंगे वहीं दूसे चरण में 30 विधानसवा शेत्रों के लिए 1 अपरेल, तीसे चरण में 31 विधानसवा शेत्रों के लिए 6 अपरेल, चौते चरण में 44 विधानसवा शेत्रों के लिए 10 अपरेल, पांचवे चरण में 45 विधानसवा शेत्रों के लिए 17 अपरेल, छटे चरण में 43 पश्रिम बंगाल विधानसबा चुनाव में कई बड़े चहरे अपनी किस्मत भी आजमा रहे हैं बीजेपी ने अब तक 5 सांसदों को टिकट दिया है कि हिंड्रिय मंत्री बाबुल सुप्रियों को टॉलिग गंज विधानसबा सीट से हुगली से सांसर लौकिट चटर जी को चुन्चुडा विधानसबा सीट से कूच बिहार से सांसर निसित प्रमानिक को दिन दहाटा बीजेपी ने मुकुल रॉय और उनके बेटे सुप्रांचु रॉय और राहुल सिना खोबी टिकट दिया है पार्टी ने अभिनेत्री पार्णो मित्रा को भी उम्मीदवा बनाया है पूर्फ गेंद्रिय मंत्री मुकुल रॉय कृष्ण नगर उत्तर से और उनके बेटे स रॉबांच्यों को बाजिपूर से उम्मीदवा बनाया गया है राहुल सिना हावरा से चुनाव लड़ेंगे साती पार्टी चुनावों में कलाकारों खेल और सिनेमा जगत के हस्तियों और कई पेशावरों को मैदान में उतारा गया है वहीं तृन्मूल कॉंग्रेस छोड हारी में बीजेपी में शामिल हुए शुबेंदू अधिकारी नंदिग्राम सीट से सूबे की मुख्य मंतरी ममता बैनर्जी को टकर दे रहे हैं तृन्मूल कॉंग्रेस की बात करें तो मुख्य मंतरी ममता बैनर्जी हर भार भावानी पुर से चुनाव लड़ती नज़रा लेकिन इस बार वो हाई प्रोफाइल नंदिग्राम से अपनी किस्मत ताजमान रही हैं टीमसी ने भी इस बार कई अभिनेताओं गायकों क्रिकेटरों निर्देशकों को चुनावी मैदान में उतारा है जैसे क्रिकेटर मनोश तिवारी को शिपुर्क से टिकेट मिला है औ इसके अलावा टीमसी ने फिल्म निर्देशक राज चक्रवर्ती को बैरकपुर निर्वाचन शेत्र से प्रत्याशी बनाया है लोग गायक अदीती मुंची को उत्तर 24 परगना के राज रहाट गोपालपूर सीट पर उमीदवाब बनाया गया है ऐसे में टीमसी की लिस्ट इसके दो और नाम दिल्चस्प हैं रतना चटरजी और सुजाता मंडल खान जो बीज़िपी में शामिल अपने पतियों के खिलाव चुनामी मैदान में उतर रही हैं इनमें बीज़िपी सांसर सोमित्रु खान की पतनी सुजाता मंडल और बीज़िपी नेतार शोभन चटर जी की पतनी रतन चटर जी शामिल है दोनों की उमीदवार अपने पतियों से अलग रही है वहीं वाम मोर्चा कॉंग्रेस और ए आईसेफ वाले गडबंदन ने कई एहन चहरों पर दाव लगाया है इनमें पश्चिम बंगार प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के वरिष्ट न नेपाल में तो अपनी मौझूदा सीट भाग मुंडी से चुनाव लड़ेंगे आईसेफ के अध्याक्ष सिमुल सोरेन हुगली जिले के खरीपाल से चुनाव लड़ेंगे मार्क्सवादी कम्यूनिस पार्टी ने इजवार का युवा चेहरों को चुनावी मैदान में उत पश्यम बंगाल चुनाव में जिन विधानसबा सीटों पर सबकी नजर रहेगी उनमें नंदिग्रम सीट सबसे प्रमुक है जहां ममता बेनर जी और शुवेंदू अधिकारी के बीच कड़ी टक्क है साथ ही जिन सीटों से बीजिपी के पांश सांसद लड़ रहे हैं वो रोई चुनाव लड़ रहे हैं जमूरिया सीट पर भी नजरे होंगी जहां से आईशी घोष चुनाव लड़ रही है वहीं बीजिपी के बड़े नेता अपने चुनाव प्रचार में पश्यम बंगाल के लिए प्रगति शील बांगला और शोनार बांगला जैसे शब्दों का इस्तेमाल कर रही है वहीं प्रदामंती नरेंद मूदी ने अपनी रैल्यू में आशोल पूरी वोर्तन की बात कही है यानि ऐसा बंगाल जहां गरीब से गरीब को भी आगे बढ़ने का पूरा अफसर बिलेगा उन्होंने कहा आशोल पूरी बोर्तन मतलब ऐसा बंगाल जहां हर शेत्र हर वर्क की विकास में बराबर की भागेदारी होगी विपक्ष्ट में ममता सरकार के खिलाब रस्टचा का मुद्दा भी प्रमुक्ता से उठा रहा है वहीं ममता सरकार पर अमफान रिलीफ फंड में गरबडी जैसे आरोप लगाई जा रहे हैं साथी बीज मंतरी अमेच शाह समेथ बीजिपी के अन्यनेता लगातार अपने भाशनों में बैनर जी को तोलाबाज बाईपो शब्द का इस्तमाल कर उन पर खमला बोल रहे हैं और गलत तरीके से धन जमा करने कारों भी लगाते आ रहे हैं ममता बैनर जी और उनके भतीजे और डाइमं प्रत्वकार धुवी करन और तुस्ट्री करन के मुद्दे लोगों की जुबान पर हैं ममता बैनर जी बीजिपी के खिलाफ देश में महंगाई गैस के बड़े दाम और पेट्रोल डीजल के बड़े दामों का मुद्दा बना रही है चुनाम में सभी दलों की नजर मत्वा समुदाय पर है उत्री बंगाल में करीव सत्तर मिधानसवा सीचो पर इसका समुदाय का प्रभाव है इस समुदाय के लिए नागरिकता बड़ा मुद्दा है यहां नर्सी सीये जैसा वैसा मुद्दा नहीं बन पाया जैसी उमीद की जा रही थी बीजिपी ने भी इस पुद्दे को चुनावों में नहीं उठाया है मदान संपन होने के बार नतीजों की घोशनार रविवार ज्यानी की दो मई को की जाईगी चलिए ब एक नजब पिछले ज्यानी की 2016 चुनावी समिकरंट पे डालते हैं 2016 के विधान सबा चुनाव में ममता बैनर जी की तुरिनमूल कॉंग्रेस से 211 सीटे जीत कर दो तिहाई बहुमत हासल की थी वहीं बीजेपी को महज 3 सीटे मिली थी लेफ्ट कॉंग्रेस की बात की जाये तो गड़बंदन राज़नीतिक पंडितों के अनुमान के बतावे कमाल नहीं कर पाया था 37 सीटे ही जीत सका था हाला की कॉंग्रेस ने 44 सीटे जीत कर अपना सहयोगी लेफ्ट दलों से बहतर परदशन किया था 2019 के आम चुनाम में बीजेपी ने 42 लोकसबा सीटों में से करीब करीब आदी यानी की 18 सीटे जीत का पश्चिम बंगाल में बड़ी कामयाबी हासल की और टीमसी ने 22 सीटे जीती ती जबकि लेफ्ट एक भी सीट जीतने में नाकाम रही इस चुनामी घमसान के बीच अब देखने वारी बात ये होगी कि बंगाल में जब महस दो दिन का वक्त बचा है मद्दान के लिए तो वहां की जंदा क्या टीमसी को अपना समर्थन देगी या फिर बंगाल में बीजेपी कमल खिलाने में कामयाब हुपाईगी फिलाल के लिए बस इतना ही आप देखते रहें ये न्यूस वर्ल इंडिया